हेलो फ्रेंड, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का अपने चैनल टेक Pharmacy में। तो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में pharmaceutical organic chemistry unit second के बारे में बात करूंगा। तो इसमें हम देखते हैं aromatic acid के बारे में। Aromatic acid are those compound which contain an acidic carboxylic acid on aromatic ring. When the H2 atom of benzene is replaced with the carboxylic acid group, then a new compound aromatic acid is formed. जो हमारा aromatic acid है यह कार्बोक्सिलिक एसिड और एरोमेटिक रिंग से मिलके बना हुआ है। जब H2 atom of benzene का रिप्लेस होता है कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप के साथ, तो हमारा एक नया कंपाउंड बनता है जिसे हम बोलते हैं aromatic acid. यहाँ पे देख लीजिए, ये हमारा बेंजीन है जिसे हम बोलेंगे एरोमेटिक रिंग, और यहाँ पे सी डबल ओ एच जिसे हम बोलेंगे कार्बोक्सिलिक ग्रुप है। जब इसके साथ अटैच होगा तो हमारा क्या बनाएगा, कंपाउंड aromatic acid बनाएगा। फिर यहाँ पे देखिए कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे Benzoic acid, ऑर्थोहाइड्रोक्सिक एसिड, और फिर दिया गया है आर्थो मिथाइल Benzoic acid. फिर अब अगले पॉइंट के बारे में बात करते हैं। Aromatic acid are the compound in which one or more carboxylic group are attach directly to the aromatic ring. जब एक या एक से अधिक सी डबल ओ एच जिसे हम बोलते हैं कार्बोक्सिलिक ग्रुप, जब डायरेक्टली एरोमेटिक रिंग के साथ अटैच होता है तो उसे हम बोलेंगे aromatic acid है। फिर अब बात करते हैं factor affecting acidity of aromatic acid. कौन कौन से फैक्टर हैं जो aromatic acid के एसिडिटी को अफेक्ट करते हैं। पहला हमारा है addition of electron with drawing group. Drawing group जैसे बोल देंगे हम क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन हो गया, ये सबको हम बोलेंगे ड्राइंग ग्रुप है। When any electron withdrawing group is attached with the ring, then it reduces the electron density into the ring and anionic ring become more stable, so that acidity of aromatic acid are increased. जब कोई भी इलेक्ट्रॉन निकालने वाला समूह रिंग के साथ जुड़, जुड़ा होता है तो इससे रिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो है कम हो जाता है और अनायनिक रिंग अधिक स्टेबल हो जाती है, जिससे कि aromatic acid की एसिडिटी जो है इंक्रीज हो जाती है। यहाँ पे देख लीजिए, एग्जाम्पल में ये हमारा aromatic acid है। Aromatic acid पहले हमारा क्या फॉर्मेट करेगा, अनायन। अनायन जब जो हमारा attach to electron withdrawing group, जब इलेक्ट्रॉन है ड्रोइंग ग्रुप के साथ अटैच होगा तो, तो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी जो होगी वह हमारी क्या होगी, डिक्रीज होगी। जब डिक्रीज होगी तो वह मोर स्टेबल होगा और मोर एसिडिक होगा। फिर अब आगे देखते हैं सेकंड पॉइंट के बारे में, addition of electron releasing group. ये सेकंड फैक्टर है। When any electron with release releasing group is attached with the ring then it in increase the electron density into the ring and anionic ring become unstable, so the acidity of aromatic acid और डिक्रीज। जब रिलीजिंग समूह के साथ किसी भी इलेक्ट्रॉन को रिंग के साथ जोड़ा जाता है तो यह रिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इंक्रीज करता है और अनायनिक रिंग स्टेबिलिटी हो जाती है, इसीलिए aromatic acid की एसिडिटी जो है डिक्रीज हो जाता है। यहाँ पे देख लीजिए, ये हमारा एरोमेटिक रिंग है। पहले हमारा क्या फॉर्मेट करेगा, अनायन बनाएगा। जब इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप के साथ इलेक्ट्रॉन जो हमारा अटैच होगा तो इसकी जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वह इंक्रीज होगी। जब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज होगी तो यह मोर स्टेबल होगा और लेस एसिडिक होगा। अब थर्ड फैक्टर के बारे में बात करते हैं, addition of electronegative atom और group. When any atom electronegative atom or group is attached with the benzene in aromatic acid and pull the electron from benzene ring and the ring after reducing electron density and compound become more acidic. जब किसी भी एटम इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम या ग्रुप को aromatic acid में बेंजीन के साथ जोड़ा जाता है और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी में कम करने के बाद बेंजीन की जो रिंग और रिंग से इलेक्ट्रॉन खींचते हैं और यौगिक अधिक एसिडिटी बन जाते हैं। जो हमारा यौगिक है, कंपाउंड है, वो ज़्यादा एसिडिक बन जाता है। यहाँ पे एग्जांपल से देख लीजिए, ये हमारा क्या है, हेलोजन है। यहाँ पे हमारा हेलोजन जो निकलेगा तो यह मोर स्टेबल हो जाएगा। जब हमारा इलेक्ट्रोनेगेटिव जब ज़्यादा होगा, यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रोनेगेटिव है, जब हमारा मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा तो मोर एसिडिक होगा। जो जितना ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा वो उतना ही मोर एसिडिक होगा। इसमें देखिए जैसे सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव हमारा आयोडीन है, फिर ब्रोमीन है, फिर क्लोरीन है, फिर फ्लोरीन है। जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा वह ज़्यादा एसिडिक माना जाएगा। अब method of preparation के बारे में देख लेते हैं। ऑक्सीडेशन ऑफ बेंजाइल क्लोराइड पहला हमारा रिएक्शन है। Oxidation of benzyl chloride with the acidic potassium permanganate, जिसे हम के एम एन ओ फोर बोलते हैं, आर सोडियम क्लोराइड। जब हम बेंजिल क्लोराइड का reaction presence of H two O कराते हैं तो हमारा बनता है यहाँ पे एथिल अल्कोहल बना है। फिर इसका जो reaction presence of K M N O four के कराते हैं, जिसे हम पोटेशियम परमैंगनेट बोलते हैं, तो हमारा बनता है Benzoic acid. ये Benzoic acid हमारा क्या है, एक aromatic acid है। फिर आगे देख लेते हैं अगला reaction, reaction of phenyl magnesium bromide with carbon dioxide. जब हम यहाँ पे हमारा मैग्नीशियम ब्रोमाइड दिया है, जब इसका हम रिएक्शन कराते हैं प्रेजेंस ऑफ सी ओ टू के, तो हमारा बनता है मैग्नीशियम बेंजोएट ब्रोमाइड बनता है यहाँ पे। तब इसका रिएक्शन हम प्रेजेंस ऑफ एच टू ओ के कराते हैं तो हमारा Benzoic acid बनता है। फिर, फिर अगला रिएक्शन देखते हैं, acidic hydrolysis of benzonitride. Hydrolysis मतलब होता है हाइड्रोजन का ब्रेकडाउन, जहाँ लाइसिस हो रहा है वहाँ पे मतलब बोलते हैं ब्रेकडाउन। जब हम बेंजोनाइट्राइड का रिएक्शन कराते हैं एच टू ओ मतलब हाइड्रोलिसिस कराते हैं तो हमारा बनता है Benzoic acid. फिर अगला रिएक् अब देखते हैं अगला topic, chemical reaction of benzoic acid. इसमें पहला रिएक्शन देखते हैं सोडियम बेंजोएट। जब हम Benzoic acid, जो ये हमारा Benzoic acid है, जब इसका रिएक्शन कराते हैं एन ए ओ एच, जो एक प्रकार का बेस है, तो हमारा क्या बनता है, सोडियम बेंजोएट बनता है। फिर ester formation, when benzoic acid react with ethanol in the presence of sulphuric acid then esterification the from ester. जब हम Benzoic acid का रिएक्शन कराते हैं C two H five O H and H two S O four से, तो हमारा बनता है एस्टर। यहाँ पे हमारा एस्ट्रिफिकेशन हुआ है।
फिर अगला रिएक्शन देखते हैं फॉर्मेशन ऑफ एसिटल्डिहाइड। जब हम Benzoic acid का रिएक्शन कराते हैं पी सी एल फाइव के तो हमारा बनता है benzoyl halide and phosphoryl chloride बनता है। फिर अगला रिएक्शन है reduction reaction. जब हम Benzoic acid का रिएक्शन कराते हैं L I A L H four के तो हमारा बनता है बेंजोइल अल्कोहल बनता है। डी कार्बोक्सिलेशन लास्ट रिएक्शन है। जब हम Benzoic acid का reaction C A O and N A O H से कराते हैं तो हमारा बनता है बेंजीन एंड कैल्शियम कार्बोनेट बनता है।